बिस्मिल्ला इर्राइम असलाम लेक्व दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर हैं बहुती इंटरस्टिंग वीडियो बहुती मज़ेदार वीडियो मनी मेकिंग मेथेड है जिसमें आप एक गंटे में एक ही अकाउंट से बिलकुल जो लो रिक्वार्वेंट से एक गंटे में अडाई एम तक बना सकते हैं दो इशारिया पांच एम पर आर बनेंगे आपकी तो अगर आप चाहते हैं कि इस मनी मेकिंग में आप फुल एक्सपर्ट हो जाएं तो वीडियो का कोई भी इससा स्किब मत कीजिएगा इसको एंड तक कीजिए जो है जुरूर वाच कीजिएगा अधर वाइस आपको अगर आपने कोई भी स्टैब मिस किया तो उसके इसमें आपको जो आना वो फिर प्रॉपर इंफोर्मेशन नहीं मिले इसके लावा वीडियो शुरू करने से पहले मैंने नोटिस किया कि जो मेरे जितने भी व्यू है हमारे चैनल के उसमें 30% ने सिर्फ सब्सक्राइब किया तो तो भाई इसके कोई पैसे नहीं लगते सब्सक्रा आएगी तो तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों आज आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट करने जा रहे हैं मीडियम क्लू स्क्रोल करके मनी मेकिंग करेंगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने ये कंटिन्यूसली हासल कैसे करने हैं इस वीडियो के बाद जो reward हम open करने जा रहे हैं वो next वीडियो में है उसमें हम 1000 से उपर reward medium clue reward का सकट open जनने जा रहे हैं जिससे आपको जो average का idea भी हो जाएगा कि हमारी जो average है वो कितनी आ रही है नेक्स वीडियो को भी जरूर देखिएगा मिस ना किजिएगा तो सबसे पहले skills requirement के बारे में बात करते हैं तो आपकी स्कील्स requirement है वो आपके साथ सामने बस इतने ही हमें लेवल चाहिए क्लू को complete करने के लिए 30 attack 15 15 strength 40 defense 50 range 40 magic 35 agility और इसके लावा 45 farming और इसके लावा आपको इस house की 60 favor भी चाहिए तो यह थी इसकी skills requirement और इसके बाद बात करते हैं quest requirements के बारे में तो जो आपकी screen पर यह quest आ रही है आपको quest नज़र आ रही है यह इसकी requirement है clue को complete करने के लिए तो आपको एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, जारा, बारा, तेरा, चोड़ा, पंद्रा, पंद्रा, क्वेस्ट करनी होगा है means के आप यह जो है ना यह दोनो requirement आप दो दिन में easily complete कर सकते हैं इसमें तो कुछ को complete करना भी जरूर नहीं है, बाकि आपने सिर्फ इसको start करना है, यह वाली भी सिर्फ start करनी होती है, थोड़ी सी करनी है तीन, चार इसमें ऐसी है, यह जिनके साथ लिखागा, completion of quest is not necessary इसमें जो एना first part करना होता है, यह music की unlock करना होता है, उसके लिए होता है, तो बहुत easy requirements है इसके इलावा आपने दो और quest करनी है, यह clue करने के लिए required नहीं है, यह आपकी clue करने की speed बढ़ाने के लिए required है तो यह आपको clue करने के लिए आपको जल्दी से उस जगा पर पहुंचना होता है, तो यह दो quest आपकी help करेंगी, आप जल्दी से step complete कर सकेंगे एक तो आपने fairy ring जो है, उसको unlock करना है, fairy tool 2 जो है, उसको आपने start करना है, वहाँ तक, जहां तक fairy ring जो है, unlock हो जाए एक तो आपने यह fairy ring unlock करनी है, और इसके लवाज जो दूसरी quest है, वह है, tree non village यह वाली quest, यह आपने complete करनी है, इसके बाद आप जो spirit tree का teleport है, वो use कर सकेंगे इसके इलावा, magic के आपके, जितने ज्यादा level होंगे, उतने आपके लिए अच्छे हैं, जैसे के 70 होंगे, तो बहुत ही जबर्दसत हैं, जितने भी ज्यादा होंगे, उससे क्या होगा, कि आप जो आना, आपके वह वाले teleport unlock होते जाएंगे, और आप उन location पे जल्दी से पहुंच जाएंगे, अदर्वाइस आपको थोड़ा सा time लग सकता है, तो यह required नहीं है, जितने आप ज्यादा करने हैं, उतने best हैं, इसके लावा आपको एक speed चाहिए, एक light source चाहिए, और full graceful अगर आपके पास available है, यह आपकी help करेगा, इसके बाद जो next चीज़ है, वो आपने stash unit बनाने हैं, stash unit के बारे में मैंने already clue पे video बना रखी है, तो stash unit किस तरह बनाने हैं, सारे उसमें भी detail है, लेकिन मैं फिर से आपको बता देता हूँ, जो medium clue के stash unit हैं, उसके बारे में, लेकिन sorry मैं आपको stash unit ब बना के नहीं दिखा सकता, क्यूंकि मैं already मैंने वो सारे medium clue के stash unit बना रखे हैं, और उन में जो item है, वो भी store कर लिए हैं, लेकिन अगर आपको नहीं पता, तो clue की complete guide है, उसका link description में दिया गया है, वहाँ से आप देखे, stash unit किस तरह build करना है, तो वो आप कर सकते हैं, तो st stash unit में आपको, जो medium stash unit है, इसमें आपको 42 construction चाहिए, तो ये भी recommended है, required नहीं है, अगर आप bank से ये item, ये जो emote clue होते हैं, उनके लिए ये जो item हम use करते हैं, पास stash unit होता है, stash unit में हम item store करते हैं, और वहाँ से फिर निकालके emote clue को complete करके, और फिर वापस उसी unit में रख देते हैं, इससे फाइदा ये होता है, कि आपको बार बार ये जो item है, ये वापस bank में ले जाके नहीं रखनी पड़ती है, पस इसका ये ही फाइदा है, तो अगर आप stash unit बनाना चाहिए, तो आपको 40, जो 2 construction के level चाहिए, ये total medium clue के हैं, ये जो 23 है stash unit, इसको बनाने के ल होना चाहिए, एक सा होना चाहिए, दो और प्लैंक, दस नेल कोई भी, जैसे के बरॉंजे नेल, और आपने जो वहाँ पे item सेव करने हैं, वो आपको चाहिए, तो आप देख सकते हैं कि हम total अगर सारे बनाएं आज की date में, तो हमारा जो खर्चा है total वो 147 के है, means कि पैसे इतने ही लगें, लेकिन अगर आप बैंक में बार बार जाएंगे, तब आपका जो time काफी waste हो जाएगा, तो बैटर तो यह क्या 42 construction भी साथ कर लें, और साथ ही जो आना, यह सारे stash unit बना लें, यह इनकी location दी हुई है, जैसा कि यह canvas में, मैं जब clue करूंगा तो आपको उनक जब आपको step आएगा तो आपको map की location दिखाएगा, तो आप ऐसा करें कि यह 3-4 चीज़े साथ ले जाएं, और इसके लावा जो material वहाँ पर required होगा, वह साथ ले जाएं, और उसको build करके, जो remote clue complete करने बाद उसमें store करके वापस आजाएं, आपको एक बार grand exchange आना और इसके बाद वहाँ पर जाके, remote clue complete करें, और इसके बाद वहाँ पर item store करके वापस आजाएं, आपको bank में नी store करने करें, जो total item आपको चाहिएं, वो मेरी screen पर आप देख सकते हैं, जो अगर आप एक की साथ buy करना चाहरे हैं, तो mostly इसमें single single item है, यह 2 हैं, यह 5 हैं, और इसके लावा यह दो हैं, और इसके लावा बाकी यह दो दो item है, यह दो item है, बाकी single single item है, आपके तकरीपन 137 के आपके total जो है आपका, जो आपका जो यहाँ पे expenses हैं, इसका खर्चा है बनाने का, तो जैसा कि दोस्तों आपने देखा कि इसकी जो requirement हैं, ज्यादा मुश्कि कर सकते हैं, और इसके बाद आप जो हैना money making कर सकते हैं easily, इसके लावा आप बात करते हैं, clue को कैसे complete करना है आपने, एक तो आप जितने भी teleport free हैं, यूज कर सकते हैं, वो आप करेंगे, जैसा कि मेरे पास तो जो हैना, दो तीन teleport free हैं, यह यूज करूँगा, इसके लावा जो रून्स हैं वो कुछ आप साथ ले जाएं इसके लावा आपने जो पार्टी हाउस वर्ड यूज़ करना है अगर आपके हाउस में कुछ नहीं लगा हुआ टैलिपोर्ट नहीं लगे हुए तो हम जो आना किसी और का हाउस भी यूज़ कर सकते हैं नहीं वहाँ जाएं वहां से यूज़ करते हैं मैंत towards के लिख कर रहा हुं जा वहाँ ृरी चौहएं से पॉट नैक्शी होगा वहाँ हैं प्र जो स्कुर्ट ट्री हृज वो टैलिपोर्ट कर सकते हैं है तो आपको अपने हाउस में कुछ लगाने की जरूरत नहीं अब के लैवल हैं फिर तो ठीक है दर्वाइस आपको जो यह फर्चा करने की भी जरूरत नहीं तो जैसा कि मैं आपको अपना सेट अप फिर से लिखा देता हूँ यह मेरा सेट अप है मैं तीन चार चीज़ें जो है ना फ्री वाले यूज़ कर रहा हूँ और इसके लावा मैंने यहां पर रूम्स रख्या हूएं यह वाले मैं इस में से दो तीन टेलिपोर्ट करता हूँ एक मैं हाउस वाला इसके लावा यह यनेल वाला और इसके लावा कभी कभी कैम लोड और यह जैरिक त्रिसमेन अगर आपके पास अवेलेबल है यह हासिल करना भी काफी असान है आप एक गंटे में मैक्सिमम इसको हासिल कर सकते है तो चलते हैं दोस्तों अब क्लू की तरफ के क्लू को कंप्लीट कैसे करना है और इसके लावा क्लू को हासिल कैसे करना है जैसे कि मेरे पास एक क्लू मुझूद है तो हमने क्लू को हासिल कै कि इसके लिए हम बाइ करेंगे एकलैक्टिक एंपलिंग जार यह हम बाइ करेंगे इसको उपन करके हम यहां से क्लू लेंगे यह बहुत एजी मिल जाता है अगर आप 25 उपन करते हैं तो एक के चांसित हैं मतलब 100 में से 4 के चांसित हैं और यह जो खर्चा है यह इसमें जो हम इसको उपन करेंगे और जो आपका प्रॉफिट है यह मिला के यह इस पैंसिस निकालने के बाद जो आपका जो प्रॉफिट होगा वो साड़े डाइयम होंगे दो इशारिया पांच हैं एक और सबसे जो बड़ी चीज है अगर आपके पास पहले से क्लू पढ़ा है बैंक में पढ़ा है यह आपकी इन्वेंटरी में पढ़ा है तो आप जितने भी जार उपन कर लेंगे आपको नया क्लू नहीं मिलेगा तो आपने यह ख्याल रखना है ऐसा नहों कि बैंक में पढ़ा हो और आप जो आना साथ आठ सो जे उपन कर दें और आपको मिले जब भी कोई भी क्लू हो तो आपको दो दफार नहीं मिलता अगर आपके बैंक में यह इन्वेंटरी में है तो आपको कभी भी दोबारा नहीं मिलेगा या तो आपको पहले उसको ड्रॉप करना कि अब हम साथ साथ याना ट्रॉप के स्टेप कंपलीट करेंगे और साथ सार्डी सिकस करेंगे सबसे पहले आपने जब भी कोई क्लू करना है तो आप क्लू पे क्लिक करेंगे और उसके बाद आपने कहां पर जाना है या तो यहां पर लिखा आएगा क्लु की टाइब हां यहां पर लिखा है bardzo इस पर अव्र कि एक पर नदर आगर इस पर घ्लेंगे तो आपको पता चल जाएगा लाग एक तो फेरी ये वाला हम BKP ये यूज़ कर सकते हैं यहां पर आ सकते हैं इसके लावा हम रिंग डूलिंग का कासल बार जो है यह टेलिपूट करके ये वाला पात इस्तमाल करके हम यहां पर आपने सिंपली अगर आपका फेरी रिंग एक्टिव है तो आप क्या करेंगे उसमें नहीं है फेरी रिंग तो आप किसी का यूज़ यूज़ कर लें और वहां पर आपने यह वाला जो कोड दे देना है इसके लावा जो आपने सौफ्वेर यूज़ करना है यह आप रून लाइट यूज़ करेंगे रून लाइट में आपको जो है ना यह जो सारी फीचर्स हैं यह आपको यहां पर नज़र आएंगी क्लू नज़र आएगा अगर आप वास बड़ी यूज़ कर दें थोड़ा मुश्कल हो जाएगा इसमें मैप क्लू होगा या कोई भी क्लू होगा तो आपको इजली उसकी लोकेशन मिल जाएगी तेख तो आपने रून जो है ना रून लाइट सौफ्टर यूज़ करना है यहां पर आके हम डिक करेंगे यह डिक का आइकन है यह देखिए हमें एक न स्टैप यह आप टैलीपोर्ट स्पिरिट ट्री यूज़ करके यहां पर आ सकते हैं और इसके लावा मेरा चूंके स्टैश यूनट बना हुआ है अगर आपका नहीं बना हुआ या आप बैंक से समाल लाना चाहरे हैं तो आपको यह तीन चीज़ें साथ लाना होगा क्यूं जाना जिल्टी को हम जाना के ऊपर जाके इस कमरे से उपर यहां पर यह देखिए यह मेरा स्टैश उनट बना रही है और इसमें मेरी आइटिम पढ़्या है कि यह मेरे तीन अईटिम पढ़िए उसके बाद जो मीडियम क्लू होता है इसमें दो जो आइम मोट करने होते है यह देखे यह फर्स्ट करेंगे तो यह आ जाएगा लेकिन यह ना यूरी आ जाएगा लेकिन आपसे यह टॉप नहीं करेगा इसके लावा एक और चीज़ अगर आपके पास कोई इन में से एक भी आइटम आपने इक वीपने की होगी तब भी यह जाएंला पीरी नहीं होगा तोह आपने और गया और आसे दोनों करने इसके बाद आपने शोर शितनु ब्लाने के लिए अगर यहां पे बिल्ट लए लेवल होते तो इसाला मिल्ट कर देना था अद्बारा क्लिक करेंगे तो यह आइटम उसमें स्टोर कर देता है फिर से क्लिक करेंगे तो वापिस जो ले देता है अगर इन में से एक भी आइटम मिस होई तो यह इसमें स्टोर नहीं करेगा जाना आइटम आपके जैसा कि मैं यह कुई कर लेता हूं तो यह इसमें आइटम स्टोर नहीं करेगा ठीक है तो इसके लिए आपको आइटम स्टोर करने के लिए आपको सारी आइटम चाहिए यह देखिए उसके बाद जो नेक्स टेप है बाद आप अगर आप मैब पे जाएंगे तो आपको मैब पे नजर आजाएगा कहा बहना है यह देखिए हमें यहां पर आना नहीं एक तो आप यह फिखरें नह्म जोस बड़ी और असान चीज हैं मीडियम क्लू में आपको विल्डरनेस में जाना और आपको बस ज्यादा से ज्यादा कुछ गार्स किल करने तो उसके लिए आपको एक कोई भी वैपन आप एक साथ ले हैं जो भी आपके पास अच्छी एवेलेबल है वन एडिट लेलें जो ज्यादा करना होता है तो यहां पर जो लूकेशन है वह सेम ही है अधी कैम किया और है यहां से यह परर यहां पर यह हमें दौ्रस पर लोओ करने के पाता आपने बैंकिंग के लिए कोई इवरी तैलिपोर्ट साथ लेसे जैसा कि ग्लोरी है उसका एज वेल टेलिपोर्ट करने मेरे पास क्योंकि फ्री टेलिपोर्ट है जो बैंक के बिल्कुल पास है तो मैं यही यूज करूँगा जैसा कि वह हमने कंप्लीट कर लिया अब हम इसको ओपन करेंगे एलेक्ट्रिक एंप्लिंग को मैं इसका पूर रेट भी दिखा देता हूं यह जो एक है आज इसका कुछ रेट ज्यादा बढ़ा हुआ लेकिन जो इसकी एवरेज है बाइस सो से चबीस ताइस सो तक इसकी जो प्राइज रहती है तो इसको हम ओपन करेंगे इसमें से जो हमारी जो एवरेज है वो पच्चीस में से एक है तो आप इन्वेंट्री को यहां पर दस या 11 पर सैट कर लें और निकालते जाएं और ओपन करते जाएं कि सम्टाइम आपको तीन चार ओपन करने पर मिल जाता है सम्टाइम जोना हो फोड़ा लेट भी हो जाता है हंडर्ट तक ओपन करने पड़ते हैं कि अगर आपकी इन्वेंट्री में श्पेस नहीं होगी दो इन्वेंट्री खाली ओंगी तब degree खुलोगी तो आपको यहां पे जो मैसेज में आपको ऐपन करके दिखाता हूं उस केस में यह ऐपन नहीं करेगा है को यहां पेख मैसेज आए गया यह देखी है्ट अगर जार ब्रेक नहीं होगा तो यह देखिए यह मैसेज आ रहा है कि आपको पहले आपको इन्वेंटरी फ्री करनी पड़ेगी यह जितनी भी आपके पास आइटम होगी बैठर है कि आप इनको बैंक में ना रखे हैं अधर आपको यह देखिए मैं मिल गया कि अब ये कैंष मैं मुझे तो लोकेशिन का बता है लेकिन मैं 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 दिखानी के लिए इस जगा पर हमने यहां पर एक रिएड़िव वो सेच करना है यहां पर लिखा होता है कि आपने करना गया था लोकेशन का नाम लिखाता है तो मेरा यह भी प्री टैलीपोट अविलेबल है यह कर लेता हूं अधर वाइज आप जो एना फेरी रिंग का जोए टैलीपोट कर सकते हैं यहां पर यह कोड़ है CKS इसके लबाद यह वाला टैली है बहुत ही असान है कुछ स्टेप ऐसे हैं जो मैप पे नहीं आते या वहां पे जाना थोड़ा मुश्किल है तो उसके लिए मैंने आल्रडी आज वीडियो बना रही है यह मैं जब वीडियो पुब्लिश करूंगा तो उससे पहले हुआ अधु सर फैसी जगा यहां पर प्रूंप फेल के लिए वीडियो बना दी हैं तो वह यह वह वहां से हाप प्ले लिउस्ट होगी मीडिम क्लू सक्रों की इसमें से आप وہ वह्ला सीप सच करके हैं आप हम क्लू पे लिखा होगा जो भी लिखा होगा आप स्टार्ट में से सेर्च करेंगे तो वो आप कर सकते हैं अब यह हमें विरॉक में जाना है लेकिन मैप में आपको दिखा दूँ यह आपको एवरेज जो है एक गंटे में आपने 20 करने रहते हैं यह देखिए विरॉक में तो शिरू में आप जब 200-300 करेंगे तब तक को आप थोड़ी सी परेशानी होगी आपको हर बार मैप देखना पड़ेगा लेकिन उसके बाद आपकी स्पीड इतनी अच्छी हो जाएगी का आपको मैप देखने की जरूत नहीं है आप बस ऐसी करते जाएंगे यह देखिए इससे सम टाइम सिर्फ टॉक करनी होती है जैसा कि हमने की सम यहां यहां पर यह वाला पॉर्टल यूज़ कर सकते हैं यह इंचैंटी टेर यूज़ कर सकते हैं इसके लावा यहां पर फेरी रिंग है वो यूज़ कर सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो मेरे पास जो अच्छी मिट कैप है तो मैं यह यूज़ करूँगा क्योंकि free है तो free से फाइदा उठाना चाहिए यहां पर हमने दो बार talk करने होती जो answer देना होता है जिसमें answer देना होता है यह लिखा होता है यह हमें four answer देना है इससे हमें एक बार talk करेंगे स्पेस दबाते जाएंगे और इसके बाद है हमें ये क्लू दे देगा आपने कुछ नहीं करना आपने फिर सिंपली से दबारा टॉक करें इस पेस दबाएं और यहां पर आंसर लेखें तो बहुत यह असान है क्लू करने के बाद आपने किसी भी बैंक में पास जो भी आपके से दो तीन और ओपन करते हैं थोड़ा सा राम से आप ओपन करें इसको यह देखिए यह एज्वेल में मेरा स्टेश यूनट बना हुआ है अगर आपका स्टेश यूनट नहीं है तो आपको यह तीन चीजी साथ लेके जाना होगी बस कुछ और नहीं है क्योंकर हर बार बैं आप यूज करेंगी बहुत ही पास है इसके मेरा थोड़ा सा जो टैलिपोर्ट था वह दूर था तो एजवेल आपको बिल्कुल पास लेकर आगा इस लिए देखिए मेरे स्टेश यूनट में यह तीनों आइटम पड़ी थी मैं कोई कुई कर लेता हूं एक और चीज मैंने अगर आप ऐसा कुछ सीन आता है कि यहां पर आप इमोट करते हैं और कुछ भी अपीर नहीं हो रहा तो इसका मतलब है कुछ आइटम आपने गलत पेहनी हुई है या आप जो है ना वो मिस्स कर गए यह इमोट क्लू है इसमें मोट में दो होते हैं जैसे मैं आपको तका है सेकंड दोनों आपने करने और इसके बाद प्लू कंप्लीट करने के बाद हम स्टेश जोनर में अपनी आइटम स्टोर करते हैं आपको फिर भी मैप पे दिखा देता हूं यहां पर हमने आना है तो जैसे आपने देखा कि बहुत ही असान है विल्टर नैस में आपको जाना नहीं होता जो हार्ड वीडियम और गुट है लीट सॉरी हार लीट और मास्टर जो हैं उनके लिए आपको विल्टरेंस में स्टेप होता है, मतलब हो जाने लगए तो आपको सेट अप चेंज़ करना बढ़ता है, लेकिन आपका जो विल्टरेंस ने स्टेप आए गए हम केव यह चोटी जी केव है यहां पर एरो आ रहा था यह रून लाइट आपको बताता जाएगा तो हम केव के पास आए इंटर यहां पर हमने बस टॉक की और जैना वो स्टेप हमारा कंप्टिर हाँ यह एक स्टेप देखिए इस टेप के लिए आपको मैप पे कुछ नजर नहीं आएगा और मैप पे आपको कुछ नजर नहीं आएगा लेकिन मैंने यह आल्रड़ी वीडियो बना रखी है इस पर मैं आपको वह भी दिखा दिता हूं थोड़ी सी यह दिखिए इसमें आप भी मैंने पब्लिश नहीं की तो इस वीडियो को पब्रिश करने से पहले करता हूँ है तो कुछ ऐसी वीडियो है जिसमें आपको पता नहीं होगा कि आपने जाना का है तो उसके लिए मैंने आल्रड़ी वीडियो बनाई हुई है तो इसके लिए हम सिंपली लूम्रेज जाएंगे और अगर आपका स्टैश यूनिट नहीं बना हुआ तो वो जो आइटम मैंने आपको जो आप साथ लेके आएंगे यह वाली आइटम और यहाँ पे वीडियो जो मैंने चोटे सा पीस बनाया हूँ उसमें मैंने आलड़ी दिखाया हुआ है कि अगर आप फर्स टाइम आ रहे ह हैं आप एक रोब साथ लेके आएंगे और इसके लावा आपने लाइट सोर्स साथ लाना है मैं लाइट सोर्स साथ नहीं ला रहा है कि मेरी जो फायर पिट जो है वहां पे बिल्ड हुई है इस वज़ए से मुझे उसकी जरूरत नहीं है लेकिन आपने वो लाजमी साथ ला करेंगे दूसके बाद आप यहां पर क्लिम डाउन कर सकते हैं यह देखें यह मैंने यह जो इन्थरनल जो है ना वह लाइट जैना फाइर पिट बिल्ट की रही है और यह मेरी आइटम है यहां पर स्टोर रहे है इमोट क्लू में आपने इसको एक्वीप करना होता है यहां प कुष टैप आप चैक भी कर सकते हैं जैसे हमारे तीन हो गए है तो तीन तक भी पॉसिबिल्टी थी कि को पीट होले लेकिन इसमें तीन से पांच स्टैप होते है पिर से क्लू पर देखते हैं हाँ यह मैं आपको मैप पर दिखा देता हूं यह हमें जाना है कैम लॉट से आगे यह देखे यहां पर कैम लॉट करेंगे और यहां से उते हुए इस जगा पर आएंगे इस पर भी मैंने वीडियो बनाई हुई इसके लाव आप टेलिपोर्ट व्यूज कर सकते हैं तो हम कैम लॉट करेंगे इसकी जो एवरेज है वह एक गंटे की जो है वह आप में 20 क्लू करने होते हैं कम्प्लेट इसकी जो एवरेज है वह जितने आपके टेलिपोर्ट आपके पास ज्यादा होंगे आप उस लूकेशन पर जल्दी पहुंच सकेंगे उतने ही आप जाणा ज्यादा कर सकते हैं लेकिन यह मैक्सिमिम जोएना अपर जैगर आपके पास टेलिपोर्ट अवेलेबल नहीं इतन ज्यादा तो पॉसिबिल्टी है कि आप सिर्फ जो है ना वो आठ दस बारा पंद्रह ही कर पाएं एक इंटे में तो यह आपके टैली पोर्ट पे डिपेंड करता है कि आपके पास टैली पोर्ट कितने हैं आप उस लोकेशन पे कितनी जल्दी पहुंच सकते हैं वापिस बैंक में कितनी जो आपने बच एक जो आना बैंक जो आना पास वाला कोई ना कोई जूरूर यूज़ करना है ताके आप जल्दी से वापस आ जाएं दोबारा से ओपन करके नया क्लू अज़र कर सके हैं इसके लावा यह आप देख रहे हैं कि मैंने 815 जो है ना हमने अल्रडी जैना क्लेक्ट कर रखी हैं रिवार्ड काश्कर मेडियम की और जो इससे नेक्स्ट वीडियो है उससे हम इसकी आवरेज निका लेंग जितने हम ओपन कर रहे हैं इनको ओपन करेंगे और देखेंगे इतनी आवरेज आती ही करेंगे तो यह एक ऐसा तरीका है मेडियम क्लू को असल करने का जिससे आप जो आणा कंटीनुज्ट ली आसल कर सकते हैं इसकलाब आप बॉसी से माइनिंग से फिशिंग से भी आसल कर सकते हैं उनका इंटेंग से लेकिन वहाँ पे चांसिस आज़ जैना वह उनका ड्रॉप रेट बहुत ही जैना हाई होता है मतलब काफी देर बाद आपको क्लू मिलता है तो जैना वह आपकी जो मतलब आप पर्मनेंटली और कंटीनुज्ट ली जैना वह क्लू नहीं कर सकते है क्या यह टेलिपोर्ट है इसके लिए मैंने आल्रडी हाउस में लगा रखता है प्रोटल सअरी नैक्सिस में टेलिपोर्ट है मेरा आपने जाना करें यह तो आपडिक साइट करेंगी डिक साइट आपको इस जगह पे ले गयाए गा लिए ढकाउने घरखेश मांने cm परेखेशे यह आपि अस șiयर चाहिए ब्सक्राइब हर को Зब्सक्राइब हो कवेखेश अंत्राती सब्सक्राइब करें और आप मैं यह थे पर होता है है ज़ंड स्पल और मैन स्वट करेंगे लिएक है इसे पर की उपने तो आपके हाउस में नहीं लगा हुआ तो आप किसी और की हाउस में चले जाए वहां से यूज़ कर लें लेकर नहीं इसके लिए आपकी जो है ना वह स्पैल बुक अनलाउक होनी चाहिए तभी आप यूज़ कर सेकें कि यह देके करना है या आपको वहां पर जाकर क्रेड़ान जाकर रफिक शर्च करना है कि यह देखे लिएगे एस अंफ फैरी दिन्ग यूसकर आपको मैप उपन करने की बिज़र आप यहां पर लिख़ा है सीटेस तो हम शीकिए अध्या करेंगी इसमें हमने सिर्फ टॉक करनी है इसमें हमने जो आना वो और कुछ नहीं करना यह देखिए यह वाई साथ भी टैलीपोर्ट जो आना क्लूरी कम्प्रीट कर रहे हैं है यह देखिए यह आप लोकेशन यहां से देख सकते हैं इस जगा पर आपको आना है तो यह तो आप गुलोरी इउस कर सकते हं कर्म जात हैं इसकतंपिकला यह बो ती यहांप 울ज्याओं यह आता हूस यहांपर रिडिरिक्ट्स कर सकते हैं wise को च्यापर है direct آپ کو अगर नहीं पता तो मैं पिर पिर भी आप हो डिखा देता हूं कैसे redirect बनता है या कैसे आपने यूजड करना है लिए तो redirect टेलीपॉर्ट बनाने के लिए आपकोaver itself कॉए खरोफ भी डिडरी डिख चाहिए जो आपको nightmare zone से मिलता है nightmare zone एक से यहां से, यह point से आप यहां से ले सकते हैं, और इसको लेने के बाद आपने क्या करना है, इसको आपने use करना है, और एक teleport to house उस पहाँ उसके आपना है, इस आप, अगर आपके 40 construction होंगे, तो यह आप, इसे build कर सकते हैं, यह आपको उसी लोकेशन पे लेकि जाएगा यहां पर तो आपको यह मिनी मैप में भी और अरो आ रहा है यह रून लाइट का यही फाइदा है कि आपने किस लोकेशन पे जाना है यह आपको फौराँ नहीं बता देगा कि यहां पर आके हमने सिर्फ टॉक करनी है अंसर कोई नहीं देना इक बार टॉक करेंगे जो हमें जो नेक्स्ट जो रिवार्ड कास करें यह हमारे तीन स्टेप हो गए हैं इसके तीन से पांच होते हैं यह मुझे आइडिया है कहां पर जाना है लेकिन आपको मैं पर फिर भी दिखा देता हूं आप स्पिरिट्री का टेलिपोर्ट यूज करेंगे यह आपके पास स्लेयर रिंग है तो आपको यहां पर लेके आएगी यहां से होते हुए आपने यह गेट ओपन करना है और साथ आपको समझ नहीं आ रही कि आपने कहां पर जाना है तो आप मुझे कमेट में बताईएगा जरूर कमेट सेक्शन में तो मैं वह मुझे आप उस जो क्लू पर लिखा होगा जो भी वह वाला पूरा स्टेप मुझे वहां पर कमेट में लिखके बता दीजीएगा मैं उस पर जो हैं वीडियो बना कि आपको शेयर कर दो है आलड़ी मैंने कोशिश तो की है कि सारे स्टेप जो है कंप्लीट कर ली है मैंने लेकिन हो सकता है कि मैंने तीन चार रह गया हूं तो आप मुझे कमेट सेक्शन में बता दीजीएगा यह मारा एक और स्टेप हो गया है अगर यह देखिए इसकी भी मैंने अलड़ी वीडियो बना रही है यह हम क्रामजा में जाएंगे यहां से जो प्रीवियस टेलिपोर्ट करके आए थे मेरा वहां पर भी प्री टेलिपोर्ट है जो यूज़ यूज़ करेंगे कि यहां पकले हो कि हएँ करें लिए फार करें इसको पहले क्या करते हैं उसके बाद की हासिल करेंगे यह देखिर हमें मिल गहीए मीडियम का और शे बार जो मैप पर लोकैशन आ रही है उस लोकैशन पर अब जाएंगे यह यह लोकैशन आ रही है यह डोर उपन करेंगे है यहांप derivedンネル है. उसको क्लीम अफ करेंगे और यहां पर जो जास्ट है या ट्रार है वो उसको यह देखिया मेरी वार्ड कास्केट मिल गए तो काफी ज्यादा लोग जो इस वचे से परेशान होते हैं कि जाना उनको जो आगा वो पता ही नहीं है कहते हैं कि जी पता नहीं क्लू में करना क्या होता है मैं पता नहीं है वो कुछ चीजें साथ लेकर जानी होते हैं तो चीजें आपको जो भी साथ चाहिए अगर आपने नहीं अलड़ी स्टार्ट में बनाएं तो आप यहां से रून लाइट में देख सकते हैं आपको आइटम कहाई कौन सी चाहिए और आपने जाना किस जगह पे तो यह रून लाइट आपको बहुत ही आपके लिए इसलिए जाना वह आप हमेशा जाना यही यूज़ करें अच्छा यह में फैलाडोर में जाना है या तो आप उसके रून साथ ला सकते हैं क्योंकि मेरा वहां पे पोर्टल लगा है तो मैं डेफिनिटली वह यूज़ कर लेना है बहुत ही जज़ना कम लेवल पर खलर टेलिपूर्ट हों ने खाल से ये 37 पर कि हाँगेः के अगर आपके 70 लेवल होंगे तो आल्मोस्ट आप सारे ज़ना वह टेलीपूर्ट जो कलू में आए गे वह कर सकते हैं तो मैं इस जगह पे आना है यहां पर आएंगे यह यहां से गुंग कर हम यहां पर यह गेट ओपन करके इस जगह पर आजाएंगे या इसके लब आप ट्रेवली जो है रिडरेक्ट टेलीबोर्ट यूज कर सकते हैं या इसके लब आपका हाउस यहां पर आप यहां पर आजाएंगे मेरी जो एवरेज एक गंटे की वह मैं 15-20 एजली कर लेता हूं 15 संटाइम ऐसा होता है कि आपको आपको काफी फासला तेह करना पड़ता है सम्टाइम ऐसे स्टेप आ जाते हैं अभी तो आपने देखाằng जैसा कि यह वाला स्टेप है तो यह आपको अगर आपने कैप्टन वाली क्वेस्ट की होगी को आपको पता होगा इस एरिये का जहातो आप यहां से आएंगे यहां जाम अगर आपकी टुंटे एजल्टी यह तो आप यह फेरी रिंग use करके यहां से squeeze करके यह वाली इजैर्टी क्रॉस करके यहां पहले है है इसके लाब आप यह मैं quienes in its calculator जो एक उसका टेलिपोर्ड में करके रेंगे जुरेंग में जाऊंगे तो संब टाइम ही ऐसा होता है कि जहां पर आपको कुछी स्टेप ऐसे हैं जहां में आप आपको काफी फासला तेह करना पड़ता है अधरवाइस आप जो आना वो मुस्टली जू लुकेशन्स हैं वो टेलिपोर्ट के पास ही होती है तो दोस्तों यह आप ट्राइज रूर कीजिएगा इसके लावा जो आप बोर नहीं हो गया मुफली जगों पर आपको जाना होगा आप जाना हो मतलब बहुत वगयरा एक अगर आप किल करते हैं तो इससे आप बोर हो जाते हैं या आप कोई और वुड कटिंग जा माइनिंग भी करते हैं तो इससे वो लेकिन इससे अगर आप गया काँट चला रहे हैं तो फिसके एसाफ से अगर आप एक भी चलाएंगी सुझत कर सकते हैं असे में यहां पर गेम नेकलस और यहां पर इसके तो आपने देखा कि ज्यादा मुश्किल नहीं है बस आपने मैप देखना उस जगह पर जाएंगे तो आपको एरो ही बता देगा कि आपने किस जगह पर जाना है आपने वहां पर जाना है या दो डिक करना है या सेर्च करना है या आपने टॉक करनी है या आपने आंसर देना है एक दो हैं वहां पर आपने तीन चार ऐसे हैं जहां पर आपको गार्ड किल करना है उसके बाद जैना सच करना पड़ता है और इसके लावा बाकी के जो 23 इमोट जो आपको समान चाहिए और इमोशन वहां पर जाके करने होते हैं तो मिलते हैं नेक्स्ट विडियो दोस्तों जो एक थाउजन जो है ना वह ओपन करेंगे मिनिमम इसमें अब वह आवरेज निकालेंगे कि अगर 20 करते हैं तो यह आपीज तक्रीबन तक्रीबन 60 गंटे लगेंगे इनको कंप्लीट करने जो मैंने आपर आरी आ रही है 60-65 गंटे तो 2-3 दिन में complete हो जाएंगे असल में time नहीं होता complete करने का फाफी दिनों से लगा हूँ कुछ ही गंटे कर पाता हूँ तो next वीडियो में हम देखेंगे कि हम अगर 20 करते हैं तो हमारी जो average है अगर हम daily के 20 करते हैं एक गंटे में और हम जो 10 गंटे करते हैं तो हम हमारे जो 200 होते हैं और इससे हम देखेंगे कि हमारी जो average है वो क्या आती है तो उमीद है दोस्तों आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी आपने detail से देखी होगी तो आपको समझ आई होगी अधरवाइस आपको फिर से देखना पड़ेगी या आपको इसकी समझ बिलकुल नहीं आई होगी तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दौाओं में याद रखेगा अलाहाफेश